हेलो दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Topic Study में स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के ONLINE practice test में हम देखने वाले हैं current affairs के 30 ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि आगे आने वाली एक साल तक सभी परीक्षाओं में पूछे जाने हैं। तो ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है, तो प्लीज़ इसको एंड तक देखिएगा। अपना स्कोर भी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कि 30 में से आपने कितने सही किए हैं। अगर आप चाहते हैं इसी तरीके से आपको Daily online test की वीडियो, दिन में मैथ और Reasoning की वीडियो मिलती रहे, तो नीचे आपको एक रेड कलर का बटन दिखाई दे रहा होगा, उसको दबा करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिए ताकि आपके पास हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन पहुंचता रहे। दोस्तों, आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो को जरूर शेयर किया करें फेसबुक व्हाट्सएप ग्रुप में ताकि दूसरे स्टूडेंट की भी हेल्प हो सके, और वीडियो को एक लाइक तो जरूर किया करें ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिलता रहे आपके लिए डेली वीडियोस बनाने के लिए। अभी तक जितने भी ONLINE TEST अपलोड हुए हैं चैनल पे, उन सभी की मैंने एक सेपरेट playlist बना दी है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहां से जाके आप वो सभी वीडियोस देख सकते हैं जो अभी तक अपलोड हो चुकी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के टेस्ट को। और आपको हर एक क्वेश्चन में पाँच से छः सेकंड दिए जाएंगे, उस पाँच से छः सेकंड में आपको उस क्वेश्चन का आंसर नीचे कमेंट बॉक्स में बताना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसे पहला क्वेश्चन है, सबसे तेज 200 टेस्ट विकेट लेने का 82 साल का रिकॉर्ड किसने तोड़ दिया? तो बस आपको इतना बताना है कि option A B C D में से कौन सा राइट है। तो बिल्कुल सही, पहले का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, यासिर शाह, ये एक पाकिस्तान क्रिकेट खिलाड़ी है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑस्ट्रेलिया में सबसे तेज 1000 रन बनाने वाले भारतीय बल्लेबाज कौन बने हैं? तो सभी को पता होगा, जल्दी से आंसर बताइए नीचे कमेंट बॉक्स में। बिल्कुल सही, दूसरे का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, विराट कोहली। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 3 है, निम्नलिखित में से किसने 17 दिसंबर 2018 को राजस्थान के मुख्यमंत्री के रूप में तीसरी बार शपथ ग्रहण की? तो बिल्कुल सही है, तीसरे का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, अशोक गहलोत। क्वेश्चन नंबर 7, तेलंगाना के मुख्यमंत्री पद की शपथ किसने ली? बिल्कुल सही है, 4 का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, के चंद्रशेखर राव। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 5 है, मध्य प्रदेश के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? तो राइट आंसर सभी का आना चाहिए नीचे कमेंट बॉक्स में। बिल्कुल सही है, पांचवें का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, कमलनाथ। क्वेश्चन नंबर 6, छत्तीसगढ़ के नए मुख्यमंत्री हाल ही में कौन बने हैं? तो बिल्कुल सही है, 6 का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, भूपेश बघेल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 7, हाल ही में संपन्न प्रो कबड्डी 2018-19 का खिताब किस टीम ने जीता?
बिल्कुल सही है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। Option C is the right answer, Bengaluru Bulls is the right answer. Question number eight, केंद्र सरकार द्वारा कुंभ मेले के दौरान मौसम की जानकारी के लिए किस नाम से विशेष मोबाइल सेवा जारी की गई है? तो बिल्कुल सही है आपका राइट आंसर, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये। एट का राइट आंसर ए हो जाएगा, कुंभ मेला मौसम सेवा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है, फेसबुक इंडिया के नए उपाध्यक्ष एवं प्रबंध निदेशक एमडी के रूप में पदभार किसने संभाला? तो बिल्कुल सही है, नाइन का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, अजीत मोहन। क्वेश्चन नंबर टेन, वैश्विक विमान शिखर सम्मेलन 2019 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? बहुत अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, इस टाइप का क्वेश्चन एग्जाम में हंड्रेड परसेंट मिलने वाला है। तो दसवें का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, मुंबई में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय पतंग महोत्सव 2019 का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो बहुत सही क्वेश्चन है ये भी, राइट आंसर ए हो जाएगा, Ahmedabad. Question number twelve, Hopman Cup 2019 का खिताब किस देश ने जीता? तो बिल्कुल सही है, ट्वेल्व का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, स्विट्जरलैंड ने। ठीक है भाई, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, भारत का सबसे बड़ा कैंसर अस्पताल कहाँ बनाया गया है? दोस्तों अगर टेस्ट पसंद आ रहा है ना तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए और दोस्तों को भी शेयर कर देना वीडियो को देखने के बाद। बिल्कुल सही है, ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा, हरियाणा में। ठीक है भाई, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, मैसेडोनिया द्वारा हाल ही में देश का नाम बदलकर नया नाम क्या रखा गया है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये भी। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, उत्तरी मैसेडोनिया। ठीक है भाई, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, जो क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है, किस केंद्र शासित प्रदेश ने हाल ही में एक मार्च 2019 से प्लास्टिक के उपयोग पर प्रतिबंध लगाए जाने की घोषणा की है? तो बिल्कुल सही है, पंद्रहवें का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, Puducherry is the right answer. Question number sixteen, Bharat के सबसे युवा ग्रैंड मास्टर कौन बन गए हैं?
तो बिल्कुल सही है, 16 का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, D Gukesh is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 17, देखिए यहाँ पे ये किस होगा, किस देश के वैज्ञानिकों ने चंद्रमा पर कपास का बीज अंकुरित करने में सफलता हासिल की है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है और इसका राइट आंसर आप जरूर लगा के देखिए क्या आता है। बिल्कुल सही, 17 का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, चीन ने। क्वेश्चन नंबर 18, निम्न में से किस देश ने पहली बार विश्व हॉकी कप 2018 का खिताब जीता? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बिल्कुल सही, 18 का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, बेल्जियम ने। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 19, मिजोरम राज्य के नए मुख्यमंत्री कौन हैं? तो राइट आंसर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, जोरामथांगा। क्वेश्चन नंबर 20, निम्नलिखित में से किस भारतीय महिला बैडमिंटन खिलाड़ी ने इतिहास में पहली बार B W F world tour खिताब जीता? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। बिल्कुल सही, पीवी सिंधु राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। ठीक है भाई, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। टेस्ट को एंड तक लगाइएगा, 10-11 क्वेश्चन और रह गए बस। क्वेश्चन नंबर 21, भारत के किस राज्य में विश्व के सबसे बड़े अस्पताल को बनाए जाने की मंजूरी प्रदान की गई है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ट्राई जरूर करिएगा। बिल्कुल सही, ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा, बिहार, बिहार राज्य में। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 22, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ द्वारा किस स्थान का नाम बदलकर उसे अयोध्या रखे जाने की घोषणा की गई है? ठीक है, ये भी एक बहुत अच्छा और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। तो यहाँ पे देखिए 22 का जो राइट आंसर रहेगा, मैं अच्छा माने कि याद रखने वाला जो एग्जाम में पूछा जा सकता है, तो 22 का आपका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, फैजाबाद। ठीक है, फैजाबाद का नाम बदल के क्या रखने की बोला जा रहा है, अयोध्या। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 23, पाकिस्तान में ईसाई सॉरी ईसा निंदा केस बरी होने वाली ईसाई महिला का क्या नाम है जिसने नीदरलैंड में शरण की मांग की है? ये भी बहुत पॉपुलर क्वेश्चन रहा है अभी का। बिल्कुल सही, ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा, आयशिया बीबी। क्वेश्चन नंबर 24, हाल ही में किस राज्य में एक केंद्रीय जनजातीय विश्वविद्यालय की स्थापना को मंजूरी प्रदान की गई?
तो बिल्कुल सही है यहाँ पे 24 का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। ठीक है भाई, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 25, भारतीय रिजर्व BANK के नए गवर्नर कौन हैं? बिल्कुल सही है, 25 का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, Shaktikanta Das is the right answer. ठीक है भाई। क्वेश्चन नंबर 26, निम्नलिखित प्रतियोगियों में से किसे मिस वर्ल्ड 2018 के रूप में ताज पहनाया गया है? तो बिल्कुल सही है, 26 का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, वेनेसा पोज डी लियोन, ये मैक्सिको से है। ठीक है भाई, याद रखिएगा, ये भी क्वेश्चन अभी बहुत बार पूछा जाना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 27 है, निम्नलिखित में से किस पुस्तक के लिए साहित्य अकेडमी पुरस्कार 2018 दिया गया? तो बिल्कुल सही है, 27 का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, आंख पुस्तक के लिए। Question number 28, Pune international marathon 2018 किसने जीता? तो बिल्कुल सही है, 28 का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, अटला विम डेबेबे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 29 जो कि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 2019 में होने वाले भारत के गणतंत्र दिवस समारोह के लिए कौन से देश के राष्ट्रपति मुख्य अतिथि होंगे? तो देखिए ये क्वेश्चन अभी आएगा आपका, ठीक है, कल 26 जनवरी है, तो देखिए इसके बाद बहुत बार रिपीट होना है। 29 का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, दक्षिण अफ्रीका के। क्वेश्चन नंबर 30, संघ लोक सेवा आयोग के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो बिल्कुल सही है, तीसवें का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, अरविंद सक्सेना। ठीक है भाई, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 31 है, नवंबर 2018 में भारत के नए मुख्य निर्वाचन आयुक्त के रूप में किसे नियुक्त किया गया? बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये भी। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, सुनील अरोड़ा। ठीक है दोस्तों, आज के टेस्ट में थे इतने ही, इन सभी के आंसर मैंने यहाँ पे दे दिए हैं, तो आप यहाँ से इनके आंसर भी देख सकते हैं।